हेलो दोस्तों, आज आपके लिए मैं एक नई वीडियो लेकर आया हूं और इस वीडियो में मैं आपको सभी अपने जो Dahlia के पौधे हैं ये कैसे ग्रो कर रहे हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। आपके यहाँ पे भी Dahlia के पौधे आपने ग्रो किए होंगे और उसकी ग्रोथ काफ़ी बार कुछ कारण करके रुक जाती है, जिसके कारण आपके जो पौधे हैं अच्छे से फूल भी नहीं दे पाते। पर मेरे पौधों से आप देख सकते हो इनकी ग्रोथ बहुत बढ़िया है। कैसी मैंने इनके लिए मिट्टी तैयार की है, कैसे इनको मैंने अच्छे से बड़ा किया है, इस वीडियो में आपको मैं पूरी जानकारी दूंगा और वो सभी एक्सपीरियंस मेरा रहेगा। इसके कारण आपको कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जो आपको ना लगे कि करनी चाहिए, पर मैं अपने पौधों में करता हूँ। सो आप वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा और साथ में मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं जब हम अपने पौधे को लेकर आते हैं। जब हम दोस्तों कोई भी छोटा जो इसकी सैपलिंग है उसको लेकर आते हैं, हमें कभी भी इसको डायरेक्टली हमें अपने बड़े पॉट में नहीं शिफ्ट करना चाहिए। कम से कम आपको सात दिनों के लिए ऐसे जो छोटे हमारे पास गमले कह सकते हैं, सॉरी जो प्लास्टिक के जो हमारे पास कप्स रहते हैं उसमें आप कह सकते हैं, जिसके साथ इनकी जड़ें और ज़रा अच्छे से मजबूत रहती हैं। जब ये थोड़े से और बड़े हो जाते हैं, अभी दो पेयर इसके निकले हैं, एक पेयर और निकल जाएगा, तब हम इसको बड़े गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। इसीलिए सबसे बड़ी गलती यही करते हैं हम, जब सीधा हम अपने बड़े गमले में लगा देते हैं, ये काफ़ी बार गलना शुरू कर देते हैं मिट्टी में मॉइस्चर ज़्यादा होने के कारण। और इसके साथ ही दोस्तों जब ये थोड़े से बड़े पत्ते निकालना शुरू कर दे, जब हम इसको गमले में ट्रांसप्लांट करेंगे तो मिट्टी आपको कैसी लेनी है वो आप देख सकते हो दोस्तों। मेरे पास ये मिट्टी है जिसमें मैं अपने Dahlia के पौधे लगाता हूँ। ये मैंने पूरी तरह से तैयार कर रखी है, कुछ जो आपको अभी पौधे दिखाए हैं उनको लगाने के लिए। इसमें मैंने क्या किया है, करीब करीब साठ परसेंट जो हमारे पास सैंडी सॉइल होती है वो ली है और तीस परसेंट या पच्चीस परसेंट गोबर खाद जो होती है, अच्छी क्वालिटी की गोबर खाद है वो लेनी है। आप कहेंगे हमारे पास वर्मी कंपोस्ट है, क्या वो चलेगी? वो भी सही रहती है, पर मैंने देखा है गोबर खाद Dahlia को बहुत ज़्यादा पसंद रहती है और कोई भी खाद के मुकाबले अगर गोबर खाद है तो आपके पौधे पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और इसके लिए आपने वो लेनी है। और पच्चीस परसेंट जो आपका रह गया है, सॉरी फिफ्टीन या ट्वेंटी परसेंट जो आपका रह गया है, उसमें आप नॉर्मल जो गार्डन सॉइल ले सकते हैं। आप देख सकते हो जो मेरी मिट्टी है ये पोरस बहुत है। आपको कैसे पता लगेगा कि आपकी मिट्टी पोरस है? आप जब उसको ऐसे उठाएंगे वो एकदम से नीचे जाएगी, ऐसे नहीं है कि आपके हाथ में ही रहेगी। इसके साथ क्या होता है, हमें पता लग जाता है जब भी हम कोई पानी डालेंगे, जो पानी पौधे को लेना रहेगा वो ले लेगा और साथ में नीचे से वो पॉट, पॉट में से पानी निकाल देगा। सो Dahlia में दोस्तों हमेशा ऐसी सॉइल रखें जो मैंने आपको अभी दिखाई है। अभी हम दोस्तों बात कर लेते हैं जो गमला कितने इंचज़ का आपको लेना चाहिए। आप देख सकते हो जो मेरा ये वाला पौधा है, कोई भी इसमें पौधा आप देख सकते हो, ये आठ इंची के गमले में लगा है जिसमें आठ इंच जो डेप्थ है और विड्थ भी उतनी ही है। आप देख सकते हो गमला बहुत ज़्यादा चौड़ा है इसके लिए, जिसके कारण क्या रहता है इसके ट्यूबर्स हैं अच्छे से बीच में टिक जाते हैं और साथ में इसकी जड़ें हैं वो बहुत अच्छे से रहती हैं। Dahlia को आठ से दस इंची का गमला आपको कम से कम देना पड़ेगा, नहीं तो फूल का साइज़ या पत्ते छोटे निकलेंगे। आप देख सकते हो इसकी जो ग्रोथ है ये सिर्फ दो हफ्तों में बनी है। दो हफ्ते पहले सिर्फ ये इतना ग्रो हुआ था, छोटे-छोटे पत्ते थे इसके। जब मैंने इसको बड़े गमले में शिफ्ट किया और उसके साथ इसकी ग्रोथ है कितनी ज़्यादा आ गई है। ऐसे ही आपको आठ इंची का गमला इसके लिए लेना है। और अभी हम दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी पिंचिंग की कि हमें इसको पिंच करना चाहिए या नहीं। देखिए वो आप पे डिपेंड करता है। अगर आप इस पे एक फूल की जगह ज़्यादा फूल लेना चाहते हो पर आपको साइज़ मैटर नहीं करता है तो आप इसकी पिंचिंग यहाँ से कर सकते हैं। ये स्टेज सबसे अच्छी रहती है जब इसके पाँच या चार, ज़्यादा से ज़्यादा आपको चार रखने हैं, वहाँ से आप काट दें और इसको भी दोबारा से लगा सकते हैं, आप काट दें। अगर आपको बड़ा फूल चाहिए जैसे फ्लावर शो में रहता है, उसके लिए आप इसकी पिंचिंग ना करें। सिर्फ आपको क्या करना है, जो ये वाले साथ साथ में ब्रांचेज आती हैं, छोटी-छोटी जो ब्रांचेज हैं, ये बहुत एनर्जी ले जाती हैं जब ये इकट्ठी आ जाती हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको तोड़ डालना है जो ब्रांचेस को। मैं अभी नहीं तोड़ रहा हूँ क्योंकि थोड़ी सी बड़ी हो जाए तो ये कटिंग लगाने के लायक हो जाएंगी, तब मैं इन सभी को निकाल दूंगा। तो क्या होता है दोस्तों, सभी जो एनर्जी है एक ही स्टेम पे ट्रैवल करेगी, जब आपका फूल खिलेगा बहुत बड़ा रहेगा। इसके लिए वो आपको क्या करना है, इसको देना है जो ब्रांचेस के लिए आपने क्या करना है, इसकी काट देनी है। अगर आप बड़ा फूल लेना चाहते हो, अगर आप ज़्यादा फूल लेना चाहते हो, आपको साइज़ मैटर नहीं करता है, तो आप यहाँ से इसको प्रून कर सकते हैं। अभी दोस्तों जो मेरी Dahlia की स्थिति है आप देख सकते हो, ये अभी फूल तो नहीं निकालेंगे पर इनकी जो ग्रोथ है बहुत ज़्यादा हो गई है। ये जो ग्रोथ है ज़्यादा भी अच्छी रहती है पर इतनी ज़्यादा भी हमें नहीं चाहिए जिसके साथ क्या रहता है हमारा पौधा सही से खड़ा भी ना हो पाए। अभी इनको फर्टिलाइज़र ज़्यादा मिल गया, इसलिए मैं अभी एक हफ़्ता इसमें फर्टिलाइज़र का गैप दे दूंगा और उसके बाद पंद्रह दिनों बाद इनको दोबारा से फर्टिलाइज़र दूंगा, ताकि इनका जो साइज़ है, जो पत्तों का साइज़ भी सही है पर इससे थोड़ा सा ज़्यादा ना आए और इसके साथ जो इसकी स्टेम साइज़ है वो थोड़ा सा लंबा हो जाए। इसके कारण दोस्तों आपको ये चीज़ों का भी ध्यान रखना पड़ता है। पर ये कम्प्लीटली हेल्दी पौधे हैं जो आपके सामने अभी पड़े हैं। और दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं कि इसको फर्टिलाइज़र कौन सा चाहिए जो हम वीकली या दस दिनों बाद इसमें डाल सकते हैं। काफ़ी लोग, मैं आपको बताना चाहता हूँ, मस्टर्ड केक यूज़ करते हैं, जो मैं अपने पौधों में नहीं यूज़ करता हूँ। उसके पीछे कारण है, बहुत अच्छा रहता है मस्टर्ड केक, ऐसा नहीं है, पर मेरे यहाँ पे कहीं ना कहीं इसको फंगस लग जाती है पौधे को, कोई भी पौधा हो जाए। मैं थोड़ा सा उसको डिल्यूट भी कर लेता हूँ, फिर भी पता नहीं क्यों मिट्टी की जो क्वालिटी है वो अच्छी नहीं रहती है। इसके कारण दोस्तों मैं क्या करता हूँ कि इसकी मस्टर्ड केक की जगह जो ये आप देख सकते हो, ये मेरे पास गोबर खाद है। गोबर खाद दोस्तों ऐसी रहती है जो मेरे पास थोड़ी सी आप कह सकते हैं ज़्यादा सॉफ्ट रहती है। इसको मैं क्या कर स-, क्या कर देता हूँ, दस लीटर की जो मेरे पास बाल्टी रहती है उसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिन के लिए भिगो के रख लेता हूँ और पाँच दिनों बाद जो लिक्विड रहता है हम अपने जो Dahlia के पौधे में आधा आधा कप डाल देते हैं। कितना आपको डालना है, जैसे आप कह सकते हैं सौ एम एल एक आठ इंच के गमले में बहुत ज़्यादा रहता है, तो इसके लिए आप ये इसका जो लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर अपने पौधे में डाल सकते हैं।
जब भी आप अपने पौधे में फर्टिलाइज़र डालेंगे, याद रखें उसकी गुड़ाई पहले कर लें, क्योंकि मिट्टी अगर सॉफ्ट रहेगी तभी पौधा अच्छे से फर्टिलाइज़र को खींच पाएगा, लिक्विड को। इसके कारण इसकी थोड़ी सी मिट्टी सुखाएं। जब पौधे को प्यास लगेगी तो आपको पत, आपको पता ही है कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा पानी चाहिए होगा और उसके साथ लिक्विड फर्टिलाइज़र इसकी जड़ों में, साथ में इसके पत्तों में, जहाँ पे भी इसको अच्छे से न्यूट्रिशन भी रहेगा। तो ऐसे आप Dahlia को फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पौधे की ग्रोथ नहीं हो रही है या उसमें बीमारी हो रही है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं या फिर उसको रोज़ के रोज़ थोड़ा बहुत नहला भी सकते हैं। मेरे पास दोस्तों जो आपके पास भी होता रहेगा, जो हमारे पास पाँच लीटर का Water Can है, उसको मैं रात को सभी पौधों पर अच्छे से ठंडे जो पानी होता है, नॉर्मल जो ताज़ा पानी होता है मोटर का, उसके साथ क्या करता हूँ मैं, नहला देता हूँ, जिसके कारण क्या होता है पूरी रात ये ठंडक में रहते हैं और साथ में इनकी जो ग्रोथ है बहुत बड़ी रहती है। सभी पौधों का अलग-अलग मैं आपको दिखाता हूँ। अभी ये आप पौधा देख सकते हो, इसकी ग्रोथ और इसकी ग्रोथ, इसकी भी ग्रोथ, और ये देखें बहुत अच्छे से अभी Dahlia ग्रो कर रहे हैं। मैंने पांच पौधे और भी ला कर रखे हैं, अभी थोड़े से थोड़े से छोटे हैं पर इनके साइज़ के हैं, पर नर्सरी में आपको पता है वो छोटे पॉली बैग में लगाते हैं, इसीलिए थोड़े से छोटे हैं पर वो हो जाएंगे। अभी हमने घर पे इनको लेकर लगा दिया है। ये देखें ये भी पांच हैं जो मेरे पास आ, कलर्स नहीं थे तो मैंने दोबारा से लेकर आया था मैं। और I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन है रिगार्डिंग एनी प्लांट आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो यही वीडियो थी, आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही Dahlia के पौधे लगाइए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं। और Dahlia के पौधे बहुत अच्छे फूल देते हैं और सबसे ज़्यादा मुझे जो विंटर में इंतज़ार रहता है इन्हीं पौधों का रहता है। और इस बार मैं इसके लिए स्पेशल सीरीज़ भी बनाने वाला हूँ, जो मैंने आपको पहले पौधे दिखाए हैं जिसमें मैंने साठ सत्तर पौधे जो हैं न्यू लगाने हैं और उसके साथ भी मैं आपको वीडियोस देता रहूँगा। So thank you for watching and please do not forget to subscribe to my YouTube channel, also click the bell icon. Thank you so much for watching.